तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel target with Suresh Baudh में। तो दोस्तों, आज की विज्ञप्ति के ऊपर हम बात करेंगे जो 8 जनवरी 2022, ठीक है, ये 8 तारीख को निकली थी उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा, ठीक है, 8 तारीख में निकाली हुई है विज्ञप्ति। और स्पेशली हम बात करेंगे इसमें गन्ना विकास एवं चीनी उद्योग विभाग में जो शुगर केन सुपरवाइजर के 78 पद है, ठीक है, जो गन्ना पर्यवेक्षक के 78 पद हैं और साथ ही साथ डेयरी विकास विभाग में राजकीय दुग्ध पर्यवेक्षक के 9 पद हैं और साथ ही साथ जो बागान पर्यवेक्षक यानी कि गार्डन सुपरवाइज़र के जो 4 पद है और साथ ही साथ जो विभिन्न कुल मिलाकर अगर बात करें दोस्तों तो कुल मिलाकर जो 100 पद निकले हैं इनकी विज्ञप्ति के ऊपर हम आज चर्चा करेंगे, क्योंकि अभी तक ये फ़ोन ऑनलाइन आवेदन तिथि प्रारंभ नहीं हुई है, इसलिए हम आपको इस वीडियो के ऊपर हम वीडियो बनाई और आप लोगों को समझाने की कोशिश भी करेंगे। तो जितने भी इंटरमीडिएट एग्रीकल्चर के छात्र हैं उनके लिए बहुत ही खुशी का विषय है, क्योंकि आई थिंक आप सभी लोग जानते हैं कि अब इंटरमीडिएट लेवल के बहुत कम पद निकलते हैं और ख़ासकर अगर हम बात करें एग्रीकल्चर के स्टूडेंट के लिए तो वो एक निकलना बहुत ही इम्पॉसिबल कार्य होता है और साथ ही साथ मतलब ना के समान ही पद निकलते हैं। तो काफ़ी खुशखबरी है इंटरमीडिएट के जितने भी छात्र हैं वो शुगर केन पर्यवेक्षक अभी हम बताएंगे आगे, तो चलते हैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल आपको जानकारी देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों याद ध्यान रखिएगा, विज्ञापन जो निकला था दोस्तों ये 8 तारीख में निकला, 8/1/2022 में निकला। ऑनलाइन आवेदन की तिथि प्रारंभ हो जाएगी 27 तारीख से, ये ऑनलाइन प्रारंभ हो जाएगा 27 तारीख में, ठीक है। तो जितने भी हमारे जो एलिजिबल है इस इन पदों के लिए वह अपने फॉर्म 27 तारीख से भरना शुरू कर देंगे। और साथ ही साथ जो इसकी ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि है वो 12/3/2000 यानी कि मार्च के महीने 12 तारीख को है, ठीक है। और लिखित परीक्षा का अनुमानित समय आयोग ने अगस्त माह दिया है, तो अगस्त लेके ही चलेंगे इस चीज़ को। अगस्त काफ़ी समय है आप लोगों के लिए और और काफ़ी समय होने के साथ साथ आप लोग अपनी तैयारी इसमें अच्छे ढंग से कर सकते हैं, ठीक है। चलते हैं दोस्तों इसमें डिटेल में जानते हैं। सबसे पहले शुगर केन सुपरवाइज़र के ऊपर। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे इसमें शुगर केन पर्यवेक्षक यानी कि शुगर केन सुपरवाइज़र के ऊपर, गन्ना पर्यवेक्षक के ऊपर। तो दोस्तों ये कुल मिलाकर देखिए ये आ रखी है गन्ना एवं चीनी आयुक्त, ठीक है। इसमें शुगर केन जो डिपार्टमेंट है, विकास बोर्ड है उसके ऊपर है, ठीक है, शुगर केन सुपरवाइज़र, उसमें ये पद निकले हुए हैं दोस्तों। तो देखिएगा थोड़ा पद के बारे में हम जान लेते हैं। देखिएगा जो टोटल अगर हम कैटेगरी वाइज इसमें डिवाइड करें तो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य आर्थिक पिछड़ा वर्ग, ठीक है। और साथ ही साथ आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वो ई डब्ल्यू एस की बात करें या सामान्य की बात करें तो देखिएगा टोटल मिलाकर 78 पद है और इसमें वुमेन के लिए वुमेन के लिए 23 पद हैं, साथ ही साथ एक्स सर्विसमैन के लिए पाँच पद है, जो ऑर्फन है उन पे दो पद हैं और फिजिकल हैंडीकैप के लिए तीन पद इसमें निकले हैं, ठीक है। कुल मिलाकर आप देखेंगे तो 78 पद है दोस्तों और ये आप लोग इजीली इस फॉर्म को भरिएगा और 78 पद काफ़ी होते हैं। वेतनमान की बात करें दोस्तों लेवल चार लेवल चार काफ़ी अच्छा वेतनमान है। ये वेतनमान जो सहायक कृषि अधिकारी वर्ग थ्री है उनसे भी हाई का है, ठीक है। तो जितने भी हम कहने का मतलब बता सकते हैं कि जो लेवल फोर है उसका जो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर और इक्कीस एटी वन यानी कि इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये के बीच में वेतनमान है, ठीक है। आयु सीमा की बात करें 21 वर्ष मिनिमम होना चाहिए और 42 वर्ष अधिक से अधिक होना चाहिए और साथ ही साथ जो उसमें छूट दी जाती है वो उसमें अलग उसमें क्राइटेरिया बता रखा, लेकिन मिनिमम 21 वर्ष से लेकर बयासी फोर्टी टू एज है, ठीक है। पद का स्वरूप है ये अराजपत्रीय है दोस्तों और अंशदायी पेंशन युक्त है, कहने का मतलब एनपीएस है, ठीक है। अगर इस पे का इस पे काफ़ी कमेंट भी हमें बताए थे और पूछे भी गए थे कि सर क्या इसमें बीएससी एग्रीकल्चर वाले फॉर्म को भर सकते हैं, तो दोस्तों बिल्कुल भी इसको फॉर्म को नहीं भर सकते हैं क्योंकि इसमें शैक्षिक अनिवार्य अर्हता की बात की, शैक्षिक अर्हता की बात की गई तो इसमें क्या होना चाहिए, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तरांचल से इंटरमीडिएट कृषि, ठीक है। कहने का मतलब एग्रीकल्चर इसमें मांगा हुआ है इंटरमीडिएट, जिसने ट्वेल्थ एग्रीकल्चर किया है, एग्रीकल्चर से किया है तो वही बच्चे इसको फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत कम कॉलेज है इस चीज़ के लिए भी इंटरमीडिएट एग्रीकल्चर जो करवाता है, तो काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन इसमें होने वाला है नहीं, तो इसलिए जितना भी हो सके अपनी पकड़ इसमें मजबूत कर दीजिएगा जितने भी एग्रीकल्चर ट्वेल्थ के स्टूडेंट के छात्र, ठीक है। यदि कोई समस्या आती है आप लोगों को तो हम इसमें आपको बताने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये इसमें लिखा हुआ है साफ साफ इंटरमीडिएट एग्रीकल्चर से होना चाहिए। तो दोस्तों इसके विज्ञप्ति के बारे में हमने जाना, शैक्षिक अर्हता के बारे बारे में हमने जाना, अब थोड़ा इसके बारे में और डिटेल जानते हैं। तो दोस्तों हम बात करेंगे राजकीय दुग्ध पर्यवेक्षक के, ठीक है। तो राजकीय दुग्ध पर्यवेक्षक में कुल नौ पद हैं दोस्तों और ये टोटल देखिएगा अनुसूचित जाति, जनजाति, आर्थिक पिछड़ा वर्ग, इसमें इससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि इसमें पद नहीं है। और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए एक पद है और सामान्य के लिए आठ पद है, टोटल मिलाकर नौ पद है दोस्तों। तो इसमें अगर बात करें वेतनमान, इसका भी सेम लेवल चार का है, लेवल चार का क्या इसमें वेतनमान रखा गया है और साथ ही साथ आयु भी ट्वेंटी वन से लेकर फोर्टी टू वर्ष तक रखी गई है। और शैक्षिक अर्हता की बात करें तो कृषि में कम से कम इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना चाहिए। ये भी क्या है, एग्रीकल्चर में ट्वेल्थ होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। हो या भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के दुग्ध हो या या होना चाहिए दुग्ध अनुसंधान परिषद में भारतीय दुग्धशाला में डिप्लोमा या दुग्धशाला में डिप्लोमा हो या इंटरमीडिएट एग्रीकल्चर हो, ये तो आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। कहने का मतलब ये भी एग्रीकल्चर के स्टूडेंट है, जितना भी ट्वेल्थ एग्रीकल्चर किया है उनके लिए भी ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो चलेंगे दोस्तों, ये हमने आपको बता दिया, ये भी अराज पत्री है अंशदायी पेंशन युक्त है, क्योंकि लेवल चार का एक ये पद है। और हम पहले विज्ञप्ति के बारे में आपको कंप्लीट बता देंगे, उसके बाद हम इसमें एज जो इसमें रखी गई है और शर्तें वो बताएंगे, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों, ये अब एक है खाद्य प्रसंस्करण शाखा वर्ग थ्री पर्यवेक्षक कैनिन। कैनिन मैंने अभी बताया प्रोसेस है दोस्तों, यानी कि जिसको डिब्बाबंदी भी हिंदी में कहते हैं। चलिएगा उसके बाद हम बाद में डिटेल करेंगे। इसमें देखा कुल मिलाकर आठ पद हैं दोस्तों, ठीक है। अनुसूचित जाति का एक है, अनुसूचित जनजाति का एक, पिछड़ा वर्ग का एक, आर्थिक रूप से कमजोर एक, और इसी प्रकार से सामान्य के चार, कुल मिलाकर इसमें आठ पद है। और जो इम्पोर्टेंट है दोस्तों आप लोगों को जानना कि इसमें शैक्षिक अर्हता का ये भी लाभ लेवल चार का ही है, एज फोर ट्वेंटी वन से फोर्टी टू है। लेकिन अगर शैक्षिक अर्हता की बात करें, इसमें विज्ञान, इसमें देखिएगा इसमें क्या लिखा है, विज्ञान या कृषि में इंटरमीडिएट होना चाहिए, या आपके साइंस हो या एग्रीकल्चर साइंस हो, इनमें से किसी एक में आपका इंटरमीडिएट हो। और साथ ही साथ में फूड प्रिजर्वेशन यानी खाद्य प्रसंस्करण में एक वर्ष या डिप्लोमा होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। समझ में आ रहा है, एग्रीकल्चर हो या विज्ञान हो, पर इम्पोर्टेंट क्या है इसमें खाद्य प्रसंस्करण में एक वर्ष का डिप्लोमा होना बहुत ज़रूरी है। किसमें, खाद्य प्रसंस्करण शाखा वर्ग थ्री पर्यवेक्षक कैनिन में, ठीक है। जो ये पद निकले हैं आठ। चलेगा दोस्तों नेक्स्ट में चलते हैं। देखिएगा दोस्तों एक और पद इसमें निकला है बागान पर्यवेक्षक, यानी कि जो गार्डन सुपरवाइजर है, स्पेशली चाय विकास बोर्ड में, ठीक है, टी डेवलपमेंट बोर्ड में, तो उसमें कुल मिलाकर चार पद है। इसमें तीन पद अनुसूचित जाति के लिए है और साथ ही साथ जनजाति एक आर्थिक कमजोर वर्ग के लिए एक पद है। कुल मिलाकर चार पद हैं दोस्तों इसमें, सामान्य का कोई पद नहीं है। अगर मिलाकर देखा तो ये लेवल तीन का पद है, लेवल तीन है, इक्कीस वर्ष से बयालीस वर्ष है। लेकिन इंपॉर्टेंट मैं फिर बताऊंगा इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, आप लोगों को जानना कि जानना जरूरी है कि इसमें शैक्षिक योग्यता क्या है। तो शैक्षिक योग्यता दोस्तों जो विज्ञान वर्ग के साथ छात्र हैं वो इस फॉर्म को इस आराम से भर लेंगे, ठीक है। विज्ञान वर्ग छात्र या कृषि में विज्ञान हो या नॉर्मल साइंस के स्टूडेंट हो, वो इस फॉर्म को भरेंगे और इसके लिए एलिजिबल है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें आराम से आप साइंस के स्टूडेंट जो ट्वेल्थ वाले हैं वो इसको भर सकते हैं आराम से। चलते हैं दोस्तों थोड़ा और आवेदन पत्र देखिएगा। समूह ग्राहक के लिए आप कि इसमें उत्तराखंड का ही ये होना चाहिए, इसने उत्तराखंड से इंटरमीडिएट किया है। अनापत्ति प्रमाण पत्र अगर सरकारी, अगर इसमें आप लोग जॉब करते हो पहले से तो विभागीय अनापत्ति प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है, ठीक है। उसी प्रकार से इंपॉर्टेंट देखिएगा दोस्तों, लिखित परीक्षा क्या होगी। लिखित परीक्षा अभी तक सिलेबस तो है नहीं। उक्त सभी पदों के चयन हेतु सौ अंकों का एक objective type with multiple choice की परीक्षा होगी दो घंटे की, ठीक है, जो होती है, जिसमें पद की न्यूनतम अर्हता से संबंधित विषयों पर आधारित प्रश्न होंगे। यानी कि अगर हम बात करें तो एग्रीकल्चर के जो आपके ट्वेल्थ बेस मांगा गया है तो ट्वेल्थ से ही जो एग्रीकल्चर जितने आप पढ़ते हैं वही सब्जेक्ट से आपके क्वेश्चन आएंगे। तो कहने का मतलब आपकी एक दो बुक से ही एग्रीकल्चर का ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और उसी प्रकार से अगर साइंस के हैं तो साइंस में जो आप लोग ट्वेल्थ में पढ़ते हो तो वही इसमें आएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये इसमें लिखित परीक्षा का क्राइटेरिया उन्होंने दिया गया। इस फॉर्म की अगर बात करें दोस्तों तो फॉर्म में आप लोग क्या करेंगे, फॉर्म में कोई फ़ी नहीं है, तो आप लोग सत्ताईस तारीख से जब ये फॉर्म शुरू हो जाएगा भरना तो आप लोग इसको ईज़िली भरेंगे। और जितना हो सके सभी लोग भरिए, ये मत सोचिए कि कि जॉब लेवल तीन की है, लेवल चार की है, ये सब बिल्कुल ना सोचिए, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि पद निकलना बहुत संभावित, अब पाँच साल तो लगेंगे लगेंगे कम से कम, कोई नई विज्ञप्ति आएगी जब सरकार बनेगी फिर वो देखेंगे, तो कम से कम से तीन चार साल लग जाते हैं नए पद आते हुए। तो आप ये ध्यान रखते हुए ज़रूर करेंगे, जो भी आपकी क्राइटेरिया है वो ज़रूर इसको फिलअप करिए। अगर आप लोग इसके अंतर्गत आते हैं तो आप ज़रूर इस फॉर्म को भरिएगा, ठीक है। चलेगा, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।